हेलो दोस्तों, और एक नए ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और बारिश हो रही थी दो दिन से लगातार, दो दिन से क्या उससे पहले से हो रही थी, लेकिन अभी थोड़ी खुली है। सुबह भी बहुत बारिश थी, लेकिन अभी थोड़ी सी धूप सी आई थी, लेकिन कभी भी बारिश हो सकती है। तो अभी निकल आया हूँ। मैंने कहा कि भाई कंटेंट ख़त्म है तो नया कुछ कंटेंट बनाया जाए, देखते हैं कि कुछ दिमाग में चल रही है चीज़ें, तो वहाँ तक हो पाता या नहीं। पहले तो मैं अपने पुराने वाले इलाके में आया हूँ यहाँ पे और कुछ लेने आया हूँ। और आप सबका एक नए ब्लॉग में बहुत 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 ज़्यादा स्वागत है। अपन लेने आए समोसा, पैक कर देना भैया। तो आप लोगों को तो समझ में आ ही गया होगा कि यहाँ से मैं संगीत के वहाँ जा रहा हूँ। ये थैली दे देना।
थैली नहीं।
अच्छा बंद हो गया ना, थैली बंद हो गई है। यहाँ एक तारीख से मैं भूल गया, घर से बैग लेके आना पड़ेगा सब्जी वब्जी सब चीज़ों के लिए। कल तो इतनी ज़बरदस्त बारिश थी ना। और देखो ऐसे आया था, ये आगे बैग लटका रखा, समोसा इसके अंदर ही है। शक्ल के साथ एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है अपने ब्लॉग मतलब Life Of Raaj में। मैं ये हेलमेट लेके आया था कहीं जाने के लिए, और सही बताऊं मैं आपको बता ही देता हूं, मैं आया था RAJODI BEACH जाने के लिए। मैंने कहा कि अभी बारिश हो गई है तो समुंदर की लहरें बहुत ऊंची ऊंची हो रही होगी, तो फिर वहां चलते हैं। लेकिन बीच में धूप है, लेकिन देखते हैं अभी कुछ खाना वाना खा के यहाँ से निकलता हूँ मैं, क्योंकि लंच तो किया नहीं है, समोसा लेके आया हूँ और बाबूजी ने एक ऑफर दिया हुआ है, तो वो देखते हैं क्या है और उसके बाद निकलते हैं। और ये देखो, ये कैप मस्त वाला india लिखा हुआ है, तो ये बहुत पहले ही मंगा ली थी मैंने, तो यूज़ ही नहीं किया था। तो भाई ये सब मतलब ऑनलाइन मिल जाता है, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत कीमती है, डेढ़ दो सौ रुपये में मिल जाती है। तो भाई मैंने कहा कि कुछ चेंज होना चाहिए। और बाबूजी यहाँ पे बैठे हुए हैं, पूरा ऑफर बता देता हूँ भाई साहब को। देखो जिसको जो मिलता है ना वो उससे खुश नहीं है।
खुश की बात नहीं, सबसे बड़ा कारण ये है कि ठीक है तू अपने बना बना के खा लेता ये वो फलाना नहीं पर, लेकिन एक प्रॉपर जो घर का खाना बना होता है ना, बहुत दिनों से तूने खाया नहीं है। तो मैं चाह रहा था, तूने बोला तो मैंने कहा यार ठीक है सैंडविच तो खा लेते, लेकिन प्रॉपर घर का खाना खा, वो ज़्यादा बढ़िया है।
ऑफर ये है कि ये रोटी और भिंडी लेके आया घर से, समोसे तू लेके आ, मैं समोसे खा लूंगा और तू भिंडी और रोटी खा ले। तो अच्छी बात है, जो भी हो यार, मुझे घर का खाना मिल रहा है, मैं तो खुश हूँ, तू भी खुश है, ये भी। और अच्छे समोसे हैं वहाँ के, खराब नहीं है, तो कभी पेट और वैसा कुछ गड़बड़ ही नहीं हुई आज तक तो। और गर्मा गर्म है अभी, अभी इसमें है ना मेरे पेट में गरम गरम लग रहा है। और ये देख रहे हो क्या मस्त वाली भिंडी की सब्जी बनी है, देख के ही लालच आ रहा है। अन्नू बना के गई थी। और ये रोटी है, घर का खाना है भाई, एकदम मस्त। समोसा भी एकदम गर्म है। तो ये खाएगा, एक मैंने अपने लिए भी लेके आया। जब नया नया फ्लैट लिया था, जो पुराने फैमिली मेंबर्स हैं उन्होंने तो देखा ही है कि यहाँ पे मैंने आके कितना उड़ाया, क्योंकि तब मेरे पास गैस वैस कुछ नहीं था, तो अनु बना के जाती थी, संगीत लेके आता था टिफिन में, तो यहीं पे मैंने मतलब मस्त घर का खाना उड़ाया है। घर में तो हम लोग खाते रहते हैं, वो ये लोग भी मेरे घर पे आते हैं, मैं भी इसके घर पे जाता हूँ, तो वो चीज़ें कभी कभी ब्लॉग में नहीं आती है। ये कॉफ़ी नहीं है, पता है ना, सेक्सी वाली कॉफ़ी है। तो खाना खा लिया भाई एकदम मतलब मस्त, भिंडी की सब्जी तो मसालेदार, मतलब स्वाद अभी भी है। ये गर्मा गर्म कॉफ़ी पी के फिर मैं भागता हूँ। हेलमेट वगैरह पहन लिया, रेडी हो गए और पाँच बज के पचास मिनट हो गए, तो छः बजने वाले हैं और फटाफट निकलते हैं। और मौसम यार निकलते हैं, सोचते रह गए तो फिर निकलना नहीं होगा। शॉर्टकट से निकल जाएंगे तो जल्दी पहुंच जाएंगे, तेल भी कम लगेगा। दीवार थी तोड़ दी गई है और शॉर्टकट बना दिया गया है, तो घूम के जाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से निकल जाओ तो टाइम भी बचता है, पेट्रोल भी बचता है, सब कुछ बचता है। सेफ ये है कि आगे वाले गाड़ी को फॉलो करते रहो। ये शॉर्टकट वाला रोड है और मुझे लग नहीं रहा कि बारिश आएगी, बस बीच बीच में बादल आ रहे हैं, फिर साफ हो जा रहा है। मुझे भीगने में बड़ा मजा आता है, लेकिन क्या है ना कि भाई मशीन नहीं है घर में कपड़े धोने के लिए, तो कपड़े सूखेंगे नहीं या हाथ से धोने पड़ेंगे, तो भाई उसका डर है। ये है थोड़ा सा मामला यहाँ का, लेकिन बस थोड़ा सा ही है, उसके बाद सब ठीक है। यहाँ से पक्की रोड है। वैसे तो सात बजे से पहले अंधेरा नहीं होता, लेकिन बादल आदल हो गए ना तो फिर ये कैमरा ना, जैसे अंधेरा होता जाएगा ना, ये कैमरा अच्छा काम नहीं करेगा, ग्रेनी ग्रेनी आना शुरू हो जाएगा इसमें। पहुंच गए हम मेन रोड पे, मतलब ये अगाशे रोड है, तो अगाशे रोड से राइट जाना है और ये मेन रोड पे आ गए हैं। चलो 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 चलो, पेट्रोल का भी देखना पड़ेगा क्योंकि लास्ट टाइम जो मैंने भरवाया था, एक बार जो बैंक के लिए गया था मैं, तो उसी टाइम दो लीटर भरवाया था और उसके बाद तो कहीं लॉन्ग गया नहीं। चालीस का एवरेज भी हुआ तो अस्सी किलोमीटर चलना चाहिए, तो मैं तो बस संगीत के यहीं तक ही आता हूँ, मेरे ख्याल से चल जाएगा, लेकिन बीच में से भरवा लेंगे, रिस्क नहीं लेंगे भाई। बरसात का मौसम है, ख़त्म वत्म हो गया तो धक्का मारने का है नहीं। और एक ही पेट्रोल पंप है यहाँ पे। यहाँ पे थोड़ा जाम होता है क्योंकि आगे से एक रोड मिलती है, वो वसई के लिए कटती है यहाँ से, तो बसई नाला सोपारा के लिए जाती है, तो वहाँ की पब्लिक यहाँ पे जुड़ जाती है। गाड़ी कहाँ मुड़ेगी, राइट की तरफ या इंडिकेटर देके भूल गए अंकल, देखो इंडिकेटर चल रहा है, तो ये सब कुछ ध्यान देना पड़ता है चलाते वक्त। अरे यार देख रहे हो कंजस्टेड जगह, यहीं पे ये जो रोड गई ना लेफ्ट की तरफ, तो वो जाती है बस सही, तो यहाँ पे हो जाता है मामला गड़बड़। यहाँ से खाली है पूरा। हिमालयन भाई अपने पास भी होगी बहुत जल्द। हिमालयन जब आएगी आएगी, लेकिन मैंने तो नाम भी रखा हुआ है, मतलब अभी नहीं, बहुत पहले से ही नाम रखा हुआ था, नामकरण हो रखा है अपने हिमालयन की। समुंदर की तरफ बढ़ते जा रहे हैं हम लोग और यहाँ से आगे से लेफ्ट जाना है।
ये अपन यहाँ से फिर कोई उतनी ट्रैफिक नहीं है। तो यहाँ से गांव है, जो पुराने फैमिली मेंबर्स हैं उनको तो पता है सारी चीज़ें, लेकिन नए फैमिली मेंबर्स के लिए बता रहा हूँ। और यहाँ से अपन राइट जाएंगे। तो जोरदार बारिश ये दो तीन दिन से हो रही है, तो देखो पूरा हरा भरा हो चुका है। और यहाँ पे एक स्कूल है, कार्मेल स्कूल। तो ये मेरी जो बड़ी सिस्टर है वो अपने शहर में कार्मेल स्कूल की टीचर है। ये जो है ना, इसके स्कूल की बात कर रहा हूँ, ये कार्मेल स्कूल है यहाँ का। और यहाँ पे आता हूँ ना, इसको मिनी गोवा ही कहता हूँ यार, गोवा की तरह स्ट्रक्चर है यहाँ पे ना, घर वगैरह के, बंगलो वगैरह के, और बहुत ही साफ सुथरा है। मैंने जो सुना है कि जो यहाँ के लोकल्स बोलते हैं कि यहाँ के मतलब बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब्रॉड में रहते हैं, तो यहाँ के हर घर का कोई ना कोई सदस्य विदेश में। थोड़े आगे ना पेट्रोल पंप है, रिस्क नहीं लेते हैं, रिजर्व में तो नहीं लगा है अभी तक, लेकिन फिर भी यार पेट्रोल पंप बहुत कम है ना भाई, तो इसीलिए ना यहाँ पे लाइन लगी रहती है। तेल भरवा लिया दो सौ का, हवा भी भरवा ली। देखो कितना साफ सुथरा गांव है। और ये वाला कर्व ना मुझे बहुत ही मजा आता है यार एकदम, और गोवा का फील देता है भाई एकदम बढ़िया। और यहाँ पे ना खेती बाड़ी होती है ना, देखो केले के खेत हैं यहाँ पे। नारियल तो मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि Mumbai है, और केले भी है यहाँ पे, केले की खेती है। हिमालयन गई भाई, हिमालयन का नाम लिया आज हिमालयन दिख रही है, मतलब यह है कि बहुत जल्दी आने वाली है। मेरिकल्स होते हैं यार, और जो मेरिकल्स पे विश्वास करते हैं उसके साथ तो होता ही है, और मेरे साथ तो होता ही है। मैं मेरिकल पे बहुत विश्वास करता हूँ भाई, मेहनत करते रहो, लेकिन कहाँ से क्या रास्ता खुलेगा कुछ नहीं पता। और यहाँ से अपने को लेफ्ट जाना है। तो आज अच्छा सा लग रहा है क्योंकि ठंडा ठंडा है ना, बारिश हो गई है तो फिर ठंडक है भाई। बादल आ रहे हैं, उससे पहले पहले मैं निकल लूँ, बीच में बस बारिश नहीं चाहिए भाई। और ये देखो यहाँ बहुत भीड़ भाड़ है, थोड़ा एकांत में चलेंगे। और इधर देखो, इधर आपको सारा समुंदर दिख रहा होगा, समुद्र की लहरें देखो। अभी यह है कि शांत नहीं है समुंदर क्योंकि बारिश है, हवा है, तो ये पूरा गोवा वाला फील देता है यहाँ पे। यहाँ पे सारी चीजें बन गई है अभी, रिसोर्ट वगैरह सारे बन गए हैं। ये समुंदर का नज़ारा, वीकडे में आओ तो इतनी भीड़ नहीं मिलेगी, अब सैटरडे संडे को तो भीड़ होगी। तीन चार दिन से बारिश हो रही है, आज थोड़ा सा खुला मिला है लोगों को। इस तरह का सारा यहाँ बन गया है, तो पूरा गोवा वाला माहौल हो गया है यहाँ पे। और अपन जाएंगे एकदम कोने में। तो भैया ये हमारा मिनी गोवा है, तो विरार वेस्ट में मिनी गोवा देखना है तो आ जाओ। ये RAJODI BEACH है, यहाँ से उतारने की कोशिश करता हूँ, रुको। उतार दिया भाई, उतार दिया। और अभी क्या है ना, रेत गीली है ना, तो टेंशन नहीं है उतना। अपने को चाहिए नहीं है कि बिना हेलमेट के हम रिस्क ले, जहाँ भी जाते हैं ये आ जाते हैं। तो देखो बारिश आ गई है, भागो बेटा। और बारिश आ गई है भाई, उल्लू बनाया चरखा चलाया। मैं तो पोंचो लेके आया था तो पोंचो पहन लिया, लेकिन देखो बादल साफ हो गए वहां से।
You say that you will change the way you walk, the way you talk, the way you wear your hair. Change the way you dress, the way you kiss, everything, 'cause you are scared that I might leave you. Why should I leave you? Baby, please don't talk to me that way.
मौसम एकदम मस्त हो गया है और अभी चुटुर पुटुर बारिश हो गई है, बादल एकदम खुल गए हैं और एकदम मस्त वाली हवा लग रही है। गोवा नहीं जा सकते तो यहाँ तो आ सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान दिया जाए ब्लॉगिंग पे तो काम चलता रहेगा। तो सैटरडे संडे या फ्राइडे जो भी है तो उतने में अपन ब्लॉग करेंगे और बाकी टाइम काम करेंगे और एडिट करेंगे, मतलब काम ही काम करेंगे यार। अभी मतलब अभी खाली होने से, अकेले होने से ये फ़ायदा है काम करने का कि कोई डिस्टर्ब नहीं करता, कुछ नहीं है, आपके पास समय ही समय है। बस ये है कि थोड़ा खाना वाना बनाने में लग जाता है टाइम, तो उसमें थोड़ा सा टाइम निकल जाता है। या रिसोर्ट वगैरह खुल गया है, फार्म हाउस खुल गया है, तो एकदम गोवा वाली फील आ रही है, सब चिल कर रहे हैं। फिर अभी निकलते हैं, बहुत हो गया। और अभी क्या है ना कि ज़्यादा लालच करेंगे तो एक बार तो बारिश आई रुक गई, भीगने की भी इच्छा नहीं है। अगर सर्दी जुकाम हो गया भाई, अकेला इंसान है तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, तो उन चीज़ों का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। अंधेरा होने से पहले पहले घर पहुंच जाते हैं और कुछ सामान भी लेना है मुझे। मज़ा आ गया यार, एकदम फ्रेश हो गया है। गोवा नहीं जा सकते तो तसल्ली मतलब कर सकते हैं दिल को कि भाई अपने पास भी गोवा है, MINI GOA है, तो यहाँ पे आ सकते हैं। सल्लू वहाँ पे खड़ा है, थोड़ा सा बीच में राइड करता है।
'Cause I think you're perfect for me, just the way you are. And I don't ever want to leave
अगर दो जने होता तो एक मास्टर शॉट ले सकता था। इतने साल Mumbai में रहा, इस तरह का मतलब राइड लिया नहीं है कभी। एक शॉट ले लोगे क्या?
you. Baby, don't you talk to me that way. Yeah, yeah.
सबसे पहले आपने शॉट देखा ना, ये भाई लोगों के कारण संभव हुआ और मैं इनका नाम भी नहीं जानता। ये यहाँ से आ रहे थे, मैंने रिक्वेस्ट किया और ये इतना हम्बली उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है मैं हम लोग शॉट ले लेंगे। आपका नाम? अक्षय। अक्षय है आप? अपूर्व। अपूर्व। दिल्ली तमन्ना थी यार ये शॉट मिल जाए यार, समुंदर के किनारे कोई मिल जाता, तो बस ये लोग मिल गए। Thank you, thank you, nice to meet you यार।
Thank you. I'll follow you.
Okay thank you. तो फॉलो करेंगे ये तो फिर thank you. Life of Raj.
Yes, yes, it does.
चलो बाय बाय। मनी मन ये बोला था डिवाइन को, यूनिवर्स को, एंजल्स को, यार आ, मतलब कुछ ना कुछ हो जाए, तो ये लोग सामने से ही आ गए। तो फिर मैंने रिक्वेस्ट किया, thank you universe, thank you angels, thank you divine power. तो इस तरह के मतलब चमत्कार होते रहते हैं। तो आप अगर चमत्कार पे अगर बिलीव करोगे तो चमत्कार होते हैं, हर टाइम चमत्कार होते रहते हैं, लेकिन बिलीव करना पड़ेगा। तो फिर बिलीव है तो होगा, और बिलीव नहीं है तो नहीं होगा, बस वो बिलीव के ऊपर बात। थोड़ा सा अंधेरा सा हो गया है और ये गोप्रो भी ना ग्रेनी होता चला जाएगा, तो फिर अभी यहाँ से चलते हैं। तो ये स्टाइल स्टाइल मार ली है, तो अभी हेलमेट लगा लेते हैं। मुझे खुद अच्छा लग रहा है बाहर आके, तो वो फीलिंग्स नज़र आती है। जब आप खुश होते हो तो वो काम में भी नज़र आता है, मतलब वो कंटेंट में नज़र आता है। तो फिर आज की सभा यहीं पे समाप्त करते हैं। अगली सभा पे उम्मीद है कि कहीं अच्छी जगह पे मिले। और एक बात जो मैं दिल से बोलता हूँ वो आज भी बोलूँगा, और इतने खूबसूरत जगह पे बोलूँगा। और डिवाइन है, यूनिवर्स है, एंजल्स है, भोलेनाथ है, माता रानी है, तो सभी सुन रहे हैं। दिल से बोल रहा हूँ कि आप सबका साथ है तभी मेरी ज़िंदगी में बात है। थोड़ा सा सपोर्ट कर दे अपने यार दोस्तों में, थोड़ा सा लिंक भेज दे, थोड़ा सा चैनल को पुश करो। और अगर चैनल अच्छा करता है तो आपको बहुत अच्छी अच्छी जगह दिखा सकता हूँ मैं, लेकिन इसकी बात हो जाती है ना, तो इसलिए रुक जाता हूँ। तो बाकी ये कमाने पे लग जाता हूँ तो ये रुक जाता है, तो ये चक्कर है। जो बाकी ब्लॉगर है जो एक से एक जगह दिखाते हैं, तो ये सब उनके इनकम शुरू हो गई है, तो उनको टेंशन नहीं है। तो आप तो देख ही रहे हो कि मेरा ये करता हूँ तो वो छूट जाता है, वो करता हूँ तो वो छूट जाता है, लेकिन फिर भी हिम्मत नहीं हारेंगे, चलते रहेंगे। और Bholenath, Mata Rani, universe, divine power और एंजल्स आते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि अभी छोटी फैमिली है हमारी, लेकिन यार छोटी है लेकिन मजबूत फैमिली है। आप लोगों का साथ है तभी ज़िंदगी में बात है। तो चैनल को सपोर्ट कीजिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि लाइक शेयर और कमेंट्स ना यूट्यूब को बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर वो करते हो तो यूट्यूब सोचता है कि वीडियो बहुत अच्छा है तो उसको पुश करता है, तो वो सब भी काउंट होता है। अगर अच्छा ना लगे तो डिसलाइक भी कर दो, डिसलाइक भी काउंट होता है और लाइक भी काउंट होता है। नोटा पे मत रखो, या तो लाइक कर दो या डिसलाइक कर दो, कुछ ना कुछ कर दो, या कमेंट कर दोगे तो बहुत अच्छा है। अगर कमेंट के लिए टाइम नहीं है तो एक स्माइली या कोई एमोजी पोस्ट कर दो। तो ये सब इसलिए है कि वो सब एंगेजमेंट है, तो यूट्यूब को लगता है कि लोग हाँ देख रहे हैं, इंटरेस्ट ले रहे हैं। अगर डिसलाइक भी है तो देखा तो है ना, इसलिए डिसलाइक किया है, तो वो सब काउंट होता है। तो फिर मेरे चैनल को फ़ायदा हो जाएगा। थोड़ा सा आपका एक सेकेंड, दो सेकेंड, दस सेकेंड जाएगा, लेकिन थोड़ा सा पुश मिल जाएगा चैनल को। तो फिर ज़्यादा बात नहीं करते, एक अच्छी खूबसूरत जगह से आज की सभा यहीं पे समाप्त करते हैं। Tata, bye bye.
And I'm sorry if I sound a little harsh, but I don't know how to get through to you.